Hi everyone, welcome back to my channel Tanushi and family. My name is Shivani. Guys, आज मैं लेकर आ गई हूँ आप लोगों के लिए एक और हैशटैग BeBold की वीडियो, या फिर कह सकते हैं लेडीज स्पेशल वीडियो, बिकॉज जितनी भी गर्ल्स हैं, चाहे आप टीनेज में हो या अपनी मिड एज में हो या ओल्ड एज में हो, ये प्रॉब्लम किसी को भी हो सकती है। आज हम बात करने वाले हैं breast cancer के बारे में। जी हाँ, आजकल ये इतना बढ़ गया है और आपको सेल्फ अवेयरनेस इसके बारे में होनी चाहिए। खुद को आप घर पे टेस्ट कैसे कर सकते हैं वो आपको पता होना चाहिए, कब आपको डॉक्टर के पास जाना है, कब सीरियस प्रॉब्लम्स हैं, इन सारी ही बातों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग, घर पे आप खुद को कैसे चेक कर सकते हैं रेगुलरली कि आपको इस तरह की कोई प्रॉब्लम है या नहीं। वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, खुद भी ज़रूर देखिए इसे एंड तक। अपने कॉन्टैक्ट की सारी गर्ल्स के साथ में ज़रूर ज़रूर शेयर कीजिएगा ये video for the awareness purpose. And video पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट करके मुझे अपने फीडबैक देना। पहली बार चैनल पर तो सब्सक्राइब करे बिना प्लीज़ मत जाना। ऑल नोटिफिकेशन बेल भी ज़रूर प्रेस करना ताकि मेरे वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, लेट्स गेट स्टार्टेड। आइए पहले कुछ बेसिक सी चीज़ें क्लियर कर लेते हैं। कैंसर क्या होता है? मैं नॉर्मल यहाँ पे हर तरह के कैंसर की बात कर रही हूँ कि हमारी इंटरनल बॉडी की जो मैकेनिज्म होती है, हमारे जो सेल्स हैं वो डेवलप होते हैं, ग्रो होते हैं। वहीं अगर किसी को कैंसर की प्रॉब्लम होती है तो ये हमारे इंटरनल मैकेनिज्म में थोड़ा बहुत एक फॉल्ट आ जाता है, जिसकी वजह से ये सेल्स जो हैं वो बढ़ना बंद ही नहीं कर पाते और ये बढ़ते जाते हैं, बढ़ते जाते हैं, लम्प्स की शेप ले लेते हैं, ट्यूमर्स बन जाता है और इसी को ही आगे कैंसर की जो रूप है वो मिल जाता है। और कैंसर तो आप सबको पता ही है ये कैसी बीमारी है। अगर आपने इनिशियल स्टेज में हो, अगर आपको रिसेंटली ही हुई है, अगर आपने अर्ली स्टेजेस में इसकी पहचान कर ली तो शायद आप ठीक हो जाओ, इसका ट्रीटमेंट करवा पाओ। वहीं अगर इसे पहचानने में डिले हो गया, अगर आपकी स्टेजेस जो हैं इसकी वो बढ़ गई है, एंड स्टेज पे आ गया, तो ऐसे में इसका ट्रीटमेंट बहुत ही मुश्किल होता है और लोगों को अपनी जान तक गंवानी पड़ सकती है। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपको ज़रूर अपने आप को चेक करना चाहिए सारी वुमेंस को, और कैसे चेक करना है वो तो मैं आज की इस वीडियो में बता ही रही हूँ। सबसे पहला हम डिस्कस करते हैं कि आपको क्या चीज़ चेक करनी है। देखिए, जब भी आप खुद को चेक करते हैं कि आपको breast cancer है या नहीं, कोई लम्प्स या कोई गांठ है या नहीं, तो आपको तीन जगह चेक करना है। एक तो अपने breast वाले जो एरिया है उसमें, दूसरा अपना जो आर्मपिट है यहाँ पे, और तीसरा जो ये यहाँ तक कॉलर बोन तक आपको चेक करना होता है कि प्रॉपर आपको हर जगह से breast के अलावा भी जो आसपास का एरिया है, जो साइड्स का एरिया है, ये जो ऊपर का एरिया है, कॉलर बोन तक आपको खुद को चेक करना चाहिए। ये जो चेक है ये आपको कब करना चाहिए, कितने टाइम में करना चाहिए? महीने में एक बार आपको अपना Self test करना चाहिए। और बेस्ट टाइम होता है कि अगर जब आपकी पीरियड्स ख़त्म हो गए हों उसके हफ्ते दस दिन बाद आप एक डेट को ये कर सकते हैं। और हर महीने आप सेम डेट में या फिर उसके आगे पीछे एक या दो दिन आप देख लीजिए कि एक डेट आप फिक्स कर लीजिए कि जब आपकी पीरियड्स ख़त्म हो गए उसके बाद में आप हफ्ते दिन बाद या दस दिन बाद आपको सेम डेट के आसपास ही हर महीने खुद को चेक करना होता है। ये वाला टाइम क्यों बेस्ट है इसका भी मैं रीज़न बता देती हूँ। देखिए, जब हमारे लड़कियों के पीरियड्स आते हैं तो ऐसे टाइम में हमारे जो breast हैं वहाँ पे हल्की फुल्की स्वेलिंग होना, टेंडरनेस होना, ये आम बात है। तो ऐसे में आपके लिए खुद को उस टाइम पे टेस्ट करना थोड़ा पेनफुल हो जा हो सकता है। और जब आपके पीरियड्स जो है वो ख़त्म हो जाएंगे उसके बाद आप खुद को ईजीली अच्छे तरीके से चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ पे आते हैं कि कैसे चेक करना है, चेक करने का प्रोसेस क्या है। तो मैं आपको तीन तरीके बताती हूँ कि आप कैसे खुद को चेक कर सकते हैं। तीनों तरीके से आपको अलग-अलग मेजर्स करने हैं। सबसे पहला तो आप मिरर के सामने खड़े हो जाइए और अपने जो कपड़े हैं वो उतार दीजिए। आपको सारे कपड़े अपने उतारने हैं और अपनी बॉडी को देखिए। देखिए, यहाँ पे आपको थोड़ी सी शर्म लिहाज ये सब हटानी पड़ेगी। अपनी ही बॉडी से आ, कैसी शर्म और झिझक, ये हमारी ही बॉडी, हमें खुद को चेक करना है। शीशे में खुद को देखिए और सबसे पहला जो आपको पोज करना है, किस तरीके से आपको चेक करना है, वो ये है कि अपने कमर पे हाथ रखिए, शीशे के सामने खड़े होइए और अपना चेस्ट जो है वो आगे की तरफ थोड़ा सा निकाल के तब आप खुद को चेक करें और एक नज़र मारें पूरे अपने एरिया पे कि किसी भी तरीके का कोई चेंजेस तो नहीं है। जब आप हर महीने खुद को चेक करेंगे तो आपको पता होगा कि नॉर्मली how I look, मेरा नॉर्मल कैसे मैं दिखती हूँ। वहीं अगर उसमें कोई चेंजेस होगा, हर महीने आप जब खुद को चेक करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि कोई चेंजेस हुआ है, जैसे कि कोई कलर चेंज हुआ है, कोई वहाँ पे पिंपल डिम्पल हो रहा है, आपको पेन हो रहा है, आपकी नसें जो हैं वो उभर आई हैं, या फिर कोई डिस्कलरेशन हुआ है, या कुछ भी ऐसी कुछ अनयूजुअल थिंग आपको लगे कि ये कुछ अलग है मेरा, तो उसके लिए आपको ये चीज़ें चेक करनी है कि कुछ अलग तो नहीं हुआ है। दूसरा आपको क्या करना है कि जिनके हैवी breast हैं तो वो इस पोजीशन में शायद अपना सारा जो सरफेस है वो नहीं देख पाएंगी, तो वो अपने हाथों को, दूसरी पोजीशन आपकी ये है कि हाथों को अपना ऊपर ले जाइए और तब खुद को पूरी तरीके से चेक कीजिए, ताकि जो breast के नीचे वाला जो एरिया होता है, जिनके हैवी breast है उनके जो नीचे वाला एरिया होता है उस वाले स्किन को भी आप अच्छे तरीके से चेक कर पाएँ। तीसरी और सबसे आखिरी चीज़, आपको लेट जाना है और जिस तरफ का आप चेक कर रहे हैं, लाइक अगर इस हाथ का चेक कर रहे हैं तो ये वाला हैंड जो है आपको अपने सर के नीचे दबाना है और ऐसे लेट जाना है और तब आपको अपने हाथ की हेल्प से चेक करना है दबा के कि कोई लंप, कोई ट्यूमर जैसी कोई गांठ, इस तरह का कुछ तो नहीं आपको महसूस हो रहा है। वैसे ही दूसरी साइड जब आपको चेक करना है तो उस हाथ को अपने सर के नीचे ले जाइए, लेट जाइए और इस हाथ से उसको चेक कीजिए। चेक करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं अपनी तीन या चार उंगलियों का।
और जो आपका स्किन है breast की या breast के आसपास की, आर्मपिट की, कॉलर बोन, यहाँ तक पूरा आपको चेक करना है और तीन या चार फिंगर की हेल्प से उसको आप हल्का हल्का प्रेस करते हुए, सर्कुलर मोशन में दबाते हुए इस तरीके से आपको पूरा सरफेस चेक करना है, हल्के हाथों से उसे दबा के और हर पूरे सरफेस को कवर करते हुए देखना है आपको कि किसी भी तरीके का कोई लंप या गांठ आपको नहीं हो रही हो वहाँ पे। अब अगर आपको वहाँ पे कोई लंप दिखे या फिर आपको breast में पेन हो रहा हो या फिर और कोई आपको चेंजेस में दिखे तो आपको क्या करना है? आप खुद को चेक कराने के लिए डॉक्टर के पास जाइए, गायनोकोलॉजिस्ट जो आपके नियर बाई हो आप उनको दिखा सकते हैं या फिर अपनी आपकी कोई पर्सनल डॉक्टर हो उनके पास भी आप जा सकते हैं। अपने breast में जो भी आपको चेंजेस देखने को मिले हैं, कोई गांठ है या पेन हो रहा है, वो उस चीज़ को आप दिखाइए कि क्या ये नॉर्मल है या एबनॉर्मल है, क्या इसका रीज़न है, क्या इसमें मुझे कोई चिंता की ज़रूरत है या नहीं है, आप वो चीज़ चेक करा सकते हैं। जो गांठ होती है उसमें पेन भी हो सकता है और वो पेन लेस भी हो सकती है। ऐसा मत सोचना कि पेन नहीं है तो इसका मतलब कोई चिंता की बात नहीं है, अपने आप ठीक हो जाएगा। बहुत सारे ज़्यादातर केसेस में यही देखा गया है कि जो कैंसरस गांठ होती है, जो ये लंप या ट्यूमर होता है, उसमें पेन ज़्यादातर केसेस में नहीं होता है। तो बिल्कुल भी ऐसा मत सोचना कि दर्द नहीं है, अभी सिर्फ एक गांठ ही है, एक लंप ही है, तो ये नॉर्मल है, ठीक हो जाएगा। प्लीज़ ये एटीट्यूड मत रखिएगा और ज़रूर ज़रूर डॉक्टर के पास जाके उन्हें दिखाइएगा, चाहे उसमें पेन हो या नहीं हो, वो आपको चेक करेंगे और चेक करके ही आपको वो बता पाएंगे कि इसमें आपको डरने की ज़रूरत है या नहीं है, क्या आपको ट्रीटमेंट कराने हैं, तो वो आपको आगे गाइड कर देंगे। गाइस, आज की वीडियो में हमने डिस्कस किया breast cancer के बारे में, कब चिंता की ज़रूरत है, कब डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत है, कब आपको खुद को टेस्ट करना है, कैसे टेस्ट करना है। प्लीज़ ये जानकारी अपने तक ही सीमित ना रखें, सारी अपने कांटेक्ट में जो भी लड़कियां हैं उनको ये वीडियो ज़रूर शेयर करें, चाहे वो टीनेज में हो, मिडिल एज में हो या ओल्ड एज में हो। ये बीमारी ऐसा नहीं है कि किसी बड़ी ही एज की लड़की को होगी या छोटी ही एज की लड़की को होगी, ये टीन एज से लेके ओल्ड एज तक कभी भी आपको हो सकती है। अगर आपकी family में अगर, अ, कैंसर या breast cancer चला आ रहा है, उनको होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं और उनको ज़रूरत है खुद को रेगुलरली चेक करने की। और अगर आपकी family में ऐसा कुछ नहीं है तो भी आपको ज़रूर ज़रूर खुद को हर महीने चेक करना चाहिए, because वो कहते हैं ना कि सावधानी आपको हर चीज़ की रखनी चाहिए, अ, प्रिकॉशन आपको रखनी चाहिए। इलाज से बेहतर है कि आप पहले से प्रिकॉशन रखें, खुद को रेगुलरली चेक करते रहें, अवेयर रहें कब आपको डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है, कब सीरियस ये मैटर जो है वो हो सकता है। तो मैं चलती हूँ, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।